नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम जानने वाले हैं कि शलगम को कैसे अपने EvergreenGarden में उगाया जाता है और इसको खाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा साथियों। साथियों, शलगम शरद ऋतु की एक खास व महत्वपूर्ण सब्जी है। इसकी तासीर गर्म है और इसको सर्दियों का राजा कहें तो अच्छा रहेगा। साथियों, आजकल सर्दियां बहुत हैं, इसलिए मैंने पानी 10-15 दिन के बाद ही मैं इसमें पानी डालता हूं। शलगम 20 से 25 डिग्री के तापमान में अच्छा ग्रो करता है। साथियों, इसमें आप कोई भी जैविक खाद डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ जब ये बोया था शलगम, एक बार इसमें, एक ही बार मैंने इसमें गोबर का इस्तेमाल किया हुआ है। उसके बाद मैंने इसमें कोई भी खाद नहीं डाली। इसकी पत्तियों का बड़ा स्वादिष्ट और पौष्टिक साग बनता है और इसकी गांठ, ये जो गांठ है, इसकी सब्जी सलाद में ये इस्तेमाल होता है और सूप में भी इसको इस्तेमाल में लाया जाता है। साथियों, शलगम में बहुत सारे मिनरल्स और विटामिन पाए जाते हैं। इसमें विटामिन की बात मैं करता हूँ तो विटामिन ए, विटामिन बी, सी, के, ई, ये सारे विटामिन इसमें हैं। कैल्शियम, आयरन, पोटेशियम और सोडियम की मात्रा भी इसमें पाई जाती है। ये एंटीऑक्सीडेंट है, ल्यूटिन से भरपूर सब्जी है शलगम की। साथियों, शलगम में फाइबर की मात्रा अधिक पाई जाती है। यह कैंसर और ब्लड प्रेशर रोकने में सक्षम है। नियमित सही मात्रा में अगर इसका हम सेवन करते हैं तो ये लगभग सभी बीमारियों का इलाज कर सकती है। साथियों, शलगम में लिपिड होते हैं जो कि मेटाबॉलिज्म को बढ़ावा देने के लिए जाने जाते हैं। साथियों साथियों शलगम को बोने का टाइम है अगस्त से लेकर सितंबर तक इसको बोया जाता है और मैंने इसको अक्टूबर में बोया था। यह बलुई मिट्टी में अच्छा ग्रो करती है। साथियों, मिट्टी का पीएच जो है छः से सात होना चाहिए। बड़े किसान जो इसकी व्यावसायिक खेती करते हैं उनको ज़रूर मिट्टी का टेस्ट करवाना चाहिए ताकि उनको नुकसान ना हो। साथियों, अभी मैं इनको जो हार्वेस्ट के लायक हो गए हैं इनको हार्वेस्ट करने जा रहा हूँ। आप देखिएगा, कुदाल से इसको इस प्रकार से खोदें और आराम से ये निकल जाता है। ये देखिए, ये फट भी गया है थोड़ा, क्योंकि इसको पहले ही हार्वेस्ट हो जाना चाहिए था। ये साफ है। ये देखिए, इस प्रकार से एक और है। तो ये चार जो हैं अभी चार ही हुए हैं हार्वेस्ट के लायक, तो इनको मैंने हार्वेस्ट कर लिया है। साथियों देखिए, इसके पत्तियों का साग और इसका मैंने आपको बता दिया है क्या-क्या बनता है। साथियों, कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको शलगम के बारे में बताने जा रहा हूँ, आप सुनिएगा ज़रूर। साथियों, शलगम कम खर्च वाली सर्दियों की सबसे अच्छी सब्जियों में से एक है। किसानों को इसका फ़ायदा उठाना चाहिए क्योंकि इसमें लागत कुछ भी नहीं है और इसमें काफ़ी कमाई हो सकती है किसानों की। जो बड़े किसान हैं उनको ये ज़रूर उगाना चाहिए। साथियों, एक और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा जो कि मैंने खुद ही प्रैक्टिकल किया हुआ है, माइनस चालीस और पचास डिग्री तापमान में जब आदमी रहते हैं तो वहाँ पर ठंडी ज़्यादा होती है। साथियों, इसकी सब्ज़ी मैंने जैसे बता दिया, तासीर गर्म है, लेकिन इसका एक और इस्तेमाल मैं नए तरीके का इस्तेमाल आपको बताने जा रहा हूँ। सर्दियों में जब पाँव ठंडे हो जाते हैं बर्फ़ से, तो पाँव काटने भी पड़ते हैं, तो उससे बचने के लिए गर्म पानी में इसको उबाल के इसमें पाँव डाल के एक घंटे तक पाँव रख के सर्दी से पाँव को बचाया जा सकता है, बीमारी से बचाया जा सकता है। ये मैंने खुद ही प्रैक्टिकल काम करके मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि मैंने इससे काफ़ी फ़ायदा उठाया है। सर्दियों में minus forty degree, minus fifty degree तापमान में मैं रहा हूँ साथियों। तो आप ज़रूर अगर इस प्रकार ठंडे इलाके में आप रहते हैं तो ज़रूर इसका इस्तेमाल करें। इसको गर्म पानी में उबालें, उसके बाद जब पानी ठीक थोड़ा ठंडा हो जाए तो उसमें दोनों पाँव किसी बर्तन में या परात में या किसी और चीज़ में डाल के दोनों पाँव को इसमें एक घंटे तक रखें, तो आपको पाँव की कोई भी बीमारी जो ठंडे में होती है, बहुत सारी बीमारियां ठंड में लगती हैं, आप देखिएगा सारे बीमारियों को ये दूर करता है। साथियों, आ, मेरा ये भी सुझाव आपसे है, आप ज़रूर अपने गमले में या टेरिस गार्डन में या अगर आपके पास किचन गार्डन है तो थोड़ी सी जगह में भी, देखिए मैंने भी छो, छोटी जगह में ही लगा रखा है, आप ज़रूर इसको लगाएं और इससे आपको फ़ायदे ही होंगे। और बहुत सारे फ़ायदे मैंने आपको गिना चुका हूँ। साथियों, आपने पूरा वीडियो देखा, वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, राम राम, जय हिंद दोस्तों।